हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं सैयद ताहा कादरी और आप देख रहे हैं KMTalks। और अभी वेडनेसडे को bloomberg की एक वेल्दीएस्ट पर्सन की रैंकिंग की एक इंडेक्स जारी होती है, उसमें वेडनेसडे को एक बहुत ही बड़ा बदलाव आया। मैं फोर्ब्स की मैगजीन या फोर्ब्स रैंकिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, वो अलग रैंकिंग होती है। मैं bloomberg की बात कर रहा हूँ, इसकी अलग रैंकिंग होती है। ये डेली बेसिस पे रैंक देती है लोगों को वर्ल्ड में कि टॉप richestperson या टॉप किसी भी फील्ड में टॉप पर्सन कौन कौन। तो richestperson की रैंकिंग में एक बहुत ही बड़ा बदलाव आया है देखने को। tesla पे एक वीडियो बनाई थी मैंने, एक नहीं बल्कि दो वीडियोस बनाई हैं tesla कंपनी के ऊपर, और इंडिया में वो मई तक tesla कंपनी के इलेक्ट्रिक कार्स भी आ जाएंगी। और उसी tesla कंपनी के जो मालिक हैं, जिनका नाम है Elon Musk, उन्होंने सबको पीछे छोड़ते हुए वेडनेसडे को दिन में सबसे टॉप पर पहुंच गए हैं वर्ल्ड के richestperson, वर्ल्ड के richestperson. बहुत बड़ी बात होती है। और आपको पता होगा amazon के जो फाउंडर हैं वो हैं इस वक्त फोर्ब्स फोर्ब्स मैगजीन पे आप देखोगे या फोर्ब्स इंटरनेट पे देखोगे, फोर्ब्स की साइट पे देखोगे, अभी भी आपको दिखेगा कि वर्ल्ड के richestperson वो जेफ ही हैं। बट अगर आप bloomberg की वेबसाइट विजिट करोगे तो वहां आपको पता चलेगा कि Elon Musk ने विद 190 बिलियन डॉलर के साथ क्रॉस कर दिया है जेफ को और बन गए हैं वर्ल्ड के richestperson. और अब ये ऐसा हुआ क्यों, ये समझिएगा। Elon Musk अचानक से वर्ल्ड के richestperson कैसे बन गए? क्योंकि उनके tesla कंपनी के शेयर में वेडनेसडे के दिन एक उछाल आया, 5% शेयर इंक्रीज कर गया। आप देखिए इतना बड़ा मार्केट है दुनिया में, हर कंपनी का शेयर है, बड़ी बड़ी कंपनियों का शेयर में बड़ी बड़ी गिरावट आ सकती है, बड़ा उछाल देखा जा सकता है, कभी भी देखा जा सकता है। भाई शेयर कभी भी किसी को बेच सकते हैं, आप खरीद सकते हैं, अलग अलग शेयर्स होते हैं, तो ये तो अलग अलग टॉपिक हो जाएगा। बट वो शेयर जो खरीदा बेचा गया या जो भी हुआ उनकी कंपनी के शेयर्स के साथ हुआ, अच्छी बात ये कि उनके शेयर्स 5% इंक्रीज कर गए tesla कंपनी के, और उसी के साथ वो पहुंच गए 190 बिलियन डॉलर पे, जो कि जेफ से कहीं ज्यादा है, लगभग 5 बिलियन डॉलर आगे है। यानी आप मान सकते हो, कह सकते हो, कहीं कहीं 180 बिलियन डॉलर दिखा रहा है जेफ का, कहीं कहीं 185 दिखा रहा है, बट 190 195 दिखा रहा है Elon Musk का। तो फोर्ब्स की वेबसाइट ने भी यही कहा कि नहीं, अभी Elon Musk थोड़े समय के लिए हो सकते हैं richestperson, मगर अभी भी जो बने हुए हैं richestperson वो है जेफ।
तो मैं फिर से क्लियर कर दूं कि अगर आप फोर्ब्स की साइट पर जाओगे, वहां विजिट करोगे तो आपको अभी भी जेफ पहली रैंकिंग पे दिखेंगे और थर्ड ओल्ड नंबर पे आपके Elon Musk दिखेंगे सेकंड नंबर। बट अगर आप bloomberg की वेबसाइट विजिट करोगे और उनकी, उनका डेटा देखोगे तो उनके डेटा में आपको पता चलेगा Elon Musk जो हैं वो दुनिया के richestperson हैं। तो देखिए इत-, कितना बड़ा प्रोडक्शन होता है, कितनी बड़ी इकोनॉमिक्स में बदलाव आता है, कितना कुछ होता है, उसके बाद कहीं जाकर ये डिसाइड होता है, ये पता चलता है कि किसका शेयर मार्केट बढ़ रहा है, किसका शेयर मार्केट गिर रहा है। प्रोडक्शन बहुत बड़ी चीज है इकोनॉमिक्स में। और कुछ नहीं किया Elon Musk साहब ने, बस चाइना में अपनी एक कंपनी सेटअप की, Tesla electric car manufacturing company. और ये मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने चाइना एक, अ, you know developed country है, पॉपुलेशन अच्छी खासी है, और चाइना के, मैंने एक वीडियो में पहले बताया था कि चाइना के लोगों ने इस बात को एक्सेप्ट किया कि वो इलेक्ट्रिक कार को परचेज करेंगे, चलाएंगे। तो देखिए यहीं से वो बदलाव आया है। चाइना बड़ा मार्केट है, दुनिया में चाइना का भी बड़ा मार्केट है। कोई भी चीज चाइना में मैन्युफैक्चर हो रही है वो दुनिया में बिक रही है। और चाइना जैसे कंट्री में जिस भी कंपनी का सेटअप हो जाएगा, जाहिर सी बात है वो बिलियंस में खेलेगी, क्योंकि उनका मार्केट बहुत बड़ा है, दुनिया में बहुत बड़ा है। अमेरिका के बाद उन्हीं का नंबर आता है। आप वर्ल्ड पावर के लगभग वर्ल्ड पावर के बराबर ही हैं वो। तो अब इतना बड़ा मार्केट आप समझ रहे हैं, तो Elon Musk ने उस बड़े मार्केट को एक तरह से कैप्चर कर लिया, सिर्फ और सिर्फ टेक्नोलॉजी से, सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ, अ, एक इंडस्ट्रियल तरीके से। तो अभी भी आप रैंकिंग देखोगे अगर फोर्ब्स, अ, साइट पर जाकर या आप bloomberg की, तो वहां पे जो टॉप फोर, टाइप फाइव, टॉप फाइव कंपनीज आपको मिलेंगी ना, वो मिलेंगी टेक्नोलॉजी में। साफ साफ लिखा उसके आगे होगा कि वो कंपनी का टाइप क्या है, टेक्नोलॉजिकल टाइप है, टेक्नोलॉजी की कंपनी है। तो दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है और व्हाट्सएप के अपडेट फीचर भी आपको मिल रहा है, तो संभल के चलिए क्योंकि अपडेट्स चेंज हो रहे हैं और दुनिया चेंज हो रही है और टेक्नोलॉजी चेंजेस, अ, आ रहे हैं टेक्नोलॉजीज में। तो देखिए कि आपके लिए क्या सूटेबल है, क्या नहीं सूटेबल है, और अपडेट रहिए क्योंकि आपको ताकि टेक्नोलॉजी का यूज़ और उसकी वैल्यू पता चल सके। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको। हमारा एक इंस्टाग्राम चैनल भी है, क्यूरियोसिटी फॉर न्यू थिंग्स करके, at the rate curiosity for new thing आप सर्च करोगे अंडरस्कोर में तो आपको वो मिलेगा। वहां पर जाइए, थाउजेंड फॉलोअर्स से ज़्यादा हैं, विजिट करिए, आपको डेली अपडेट्स जनरल नॉलेज के और तरह-तरह के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके पर्सनल अपडेट के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सही है। तो उसको विजिट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you very much. फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ।